तो दोस्तों आज हम देखेंगे भू नक्शा अपने छत्तीसगढ़ का। तो दोस्तों ये जो आपको नक्शा दिख रहा है वो कबीरधाम का है। हम जो ये तीन लकीरें हैं उस पर टच करेंगे। उस पर टच करने के बाद आपको देखने को मिलेगा जो हमारा छत्तीसगढ़ है उसको पहले सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद जिला, जिला में हम देखेंगे हमारा जो है जैसे कि धमतरी है तो हम धमतरी 59 पे क्लिक करेंगे। फिर तहसील हमारा जो है अभी नया बना है भखारा, तो उसको क्लिक करेंगे। आ रही जो है भखारा वन और भखारा टू दो है, दोनों में अलग अलग तरह के गांव हैं। जैसे कि भखारा वन में है, आप ये देख सकते हो गातापार, दर्री, देवरी, नौगांव, बंजारी, बोरझरा, भटली, रामपुर, सिंगदेही, सिलगढ़, सिलतरा, हंचलपुर, रामपुर, भेंड्रा, बंजारी, पंचपेड़ी, दर्री, थुहा, जोरातराई, गातापार, ये सब भखारा वन में है। तो हम जो है भखारा टू का देखेंगे। भखारा टू का देखने देखने पे हमको हमारे गांव मिल जाएंगे, जैसे कि जुनवानी, डाही, डोमा, दरगहन, बिरेतरा, भोटीपार, मड़ी माटा। हम इसको सिलेक्ट कर दिए तो हमको यहाँ पे हमारे गांव का जो नक्शा जो है वो दिखा देगा। आपको ये देख देख रहे होंगे कि 173 और 175 दो जो दिखा रहे हैं वो जो हमारे गांव का मेन तालाब है। 199 जो हमारा जो पूरा गांव है वो उसमें भरा हुआ है, शासकीय भूमि है। अब हम इसमें देखेंगे आपका खेत कौन सा है, तो आप नॉर्मली जूम करके अपना खेत देख सकते हैं अगर आपको अपना खसरा नंबर मालूम है तो। और हम नॉर्मली ये गांव का जो पूरा नक्शा है वो इससे देख के हम पता लगा सकते हैं कि कौन सी भूमि किन की है। मैं आगे बताऊंगा कि कैसे देखना है। 441 जो है और 435 ये स्कूल और तालाब है ये पूरा इसमें, और ये जो साइड से जा रही है वो नहर है। तो ये हमारा नक्शा जो है गांव का पूरा इसमें दिख जाएगा और आपका खेत भी इसमें दिख जाएगा। उसके अंदर हमें देखना है कि किसके नाम पर रजिस्टर्ड है, क्या है, तो आप उसको नॉर्मली टच करेंगे तो उसमें आपको देखने को मिल जाएगा। आपको आपके प्लॉट का जो इन्फॉर्मेशन है वो किसी भी अपने खसरा नंबर को टच करने से आपको जो आपके पूरे प्लॉट का इन्फॉर्मेशन किसके नाम पर रजिस्टर्ड है, कौन अभी उसका स्वामी है, तो वो आपको देखने के लिए मिल जाएगा। जैसे कि मैं अपने खेत का एग्जाम्पल आपको दिखाता हूँ। जैसे कि मेरा खेत इस, इस साइड है, तो आप देख सकते हैं ये मेरा खेत है और ये इनमें मेरे दादाजी का नाम है। अन्य जानकारी के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।